ॐ स्थापकाय च धर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिणे अवतारवरिष्ठाय रामकृष्णाय ते नमः। जननीं शारदां देवीं रामकृष्णं जगद्गुरुं पादपद्मे तयो श्रित्वा प्रणमामि मुहुर्मुहुः। नमः श्रीयतिराजाय विवेकानन्दसूरये सच्चित्सुखस्वरूपाय स्वामिने तापहारिणे। कल हम लोग चर्चा कर रहे थे कि किस प्रकार से स्वामी अखंडानंद जी महाराज ने स्वामी विवेकानंद को पा लिया। लगभग एक वर्ष के कठोर परिश्रम के बाद उनका पीछा करते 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 उन्होंने कहा था, यदि तुम पाताल में भी जाओगे तो भी मैं तुमको यदि नहीं पकड़ सका तो मेरा नाम गंगा नहीं। और उन्होंने पकड़ ही लिया स्वामी विवेकानंद को, पाताल में नहीं, मांडवी में। और मांडवी में स्वामी विवेकानंद को देख करके स्वाभाविक ही उनके आंखों से हर्ष के अश्रु निकले होंगे और बहुत ही प्रसन्न हो गए। आनंद की कोई सीमा नहीं, क्योंकि अपने प्राण की बाजी लगा करके, जान की बाजी लगा करके आए थे, डकैतों के हाथों से मरते मरते बच गए थे। कितना बड़ा उन्होंने बलिदान दिया था, इस स्वामी जी को देखने के लिए इतने लालायित हो गए थे। इसलिए उनके साथ जब मुलाकात हुई मांडवी में तो अत्यंत मानो इतने प्रसन्न हो गए, स्वामी जी भी प्रसन्न हुए। और स्वामी अखंडानंद जी लिखते हैं अपनी पुस्तक में, बंगला में पुस्तक है, ओरिजिनल पुस्तक स्मृति कथा में से उसका Hindi अनुवाद है। उन्होंने लिखते हैं कि यहाँ पर, वहाँ पर उनको पता लगा कि एक स्वामी जी एक भाटिया सेठ के घर में रह रहे हैं और फिर वहाँ पर अविलंब वहाँ जाकर उन्होंने स्वामी जी से भेंट की। अखंडानंद जी ने देखा कि स्वामी जी के मुखमंडल पर एक भव्य कांति फैल रही है, भव्य कांति है, आभा है। उन्होंने एक अपरूप नया कलेवर प्राप्त कर लिया है। ये कुछ समय, कुछ दिनों तक स्वामी जी के साथ मुलाकात नहीं हुई थी। देखते हैं कि स्वामी जी का पूरा रूप ही बदल गया, अद्भुत व अत्यंत उज्जवल रूप लावण्य से और अपरूप नया कलेवर प्राप्त किया है। वे अपने रूप लावण्य से कमरे को आलोकित कर बैठे हैं, पूरा कमरा उनसे, उनके रूप लावण्य से आलोकित हो रहा है। ऐसी अनुभूति स्वामी अखंडानंद जी महाराज को स्वामी विवेकानंद को देखने के बाद हुई।
फिर बाद में स्वामी जी ने पूछा कि कैसे पकड़ लिया, कहाँ कहाँ गया था, सब उन्होंने बताया, कहाँ से कहाँ तक पूरी अपनी यात्रा का वर्णन किया। अजमेर, जयपुर, वहाँ से होते हुए किस प्रकार से आबू, अहमदाबाद, उधर नर्मदा संगम, बड़ौदा, डाकोर, फिर से अडवाण, जूनागढ़, जूनागढ़ से सुना कि पोरबंदर गए, पोरबंदर, पोरबंदर से सुना कि द्वारका, द्वारका गए तो द्वारका सुना कि बेट द्वारका गए, बेट द्वारका सुना कि मांडवी चले गए, मांडवी से सुना कि वहाँ पर नारायण सरोवर चले गए, नारायण सरोवर सुना कि आशापुरा गए, आशापुरा सुना कि मांडवी चले गए। ये पूरा उन्होंने वृत्तांत सुना है एक साल का। स्वामी जी बोले, इतना तुमको परिश्रम करने की क्या आवश्यकता थी? बोले, मैं तुम्हारे देखे बिना मैं रह ही नहीं सकता था। स्वामी जी को लगा कि ये पूरी एक नई आसक्ति आई, <laughs> एक नई आसक्ति, सोने की जंजीर भी जंजीर होती है। स्वामी जी पूर्णतः मुक्त रहना चाहते थे। अब क्या किया जाए, कुछ दिन तो साथ में रहे। फिर बाद में कहा, अरे गंगा, मैंने अपना एक जीवन लक्ष्य निर्धारित किया है, तुम में से किसी के साथ रहने पर उसे कार्य में परिणत नहीं कर सकूँगा। पर देखा अखंडानंद जी महाराज के ऊपर उसका कोई असर नहीं हो रहा है, वो छोड़ने को तैयार नहीं। तब स्वामी जी ने कहा, देख मैं दुष्चरित्र हो गया हूं, मेरा साथ छोड़ दे। यहां तक कि स्वामी जी ने कहा, मैं दुष्चरित्र हूं, मेरा साथ छोड़ दे। स्वामी अखंडानंद जी ने कहा, यदि तुम दुष्चरित्र भी हो गए हो तो इससे क्या, मैं तुम्हें प्यार करता हूं, तुम्हारे चरित्र से उसका क्या संबंध है? तो परंतु तुम्हें देखने के लिए किंतु तुम्हारे कार्य में बाधा विघ्न उपस्थित नहीं करूंगा। तुम्हें देखने के लिए व्याकुल हो गया था, वह लालसा पूरी हो गई है, अब तुम अकेले जा सकते हो। स्वामी अखंडानंद जी ने भी देखा कि स्वामी विवेकानंद जी को मेरे कारण असुविधा हो रही है, तुम अकेले जा सकते हो, अब मैं तुम्हारा पीछा नहीं करूंगा। तब स्वामी जी संतुष्ट हुए, दूसरे दिन चले गए Bhuj, और अखंडानंद जी भी एक दिन वहां रुकने के बाद फिर वो Bhuj गए। तो ऐसा हम अनुमान करते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी वहां पर, क्योंकि वो गए थे महाराव खेंगार जी तीसरे के विशेष निमंत्रण पर, इस बार मांडवी आए थे, कच्छ की यात्रा पर आए थे, तो उन्होंने वहां पर जो प्रागमहल है वहीं पर निवास किया होगा। क्यों? क्योंकि स्वामी अखंडानंद जी बोलते हैं कि मैं जब दूसरे दिन गया, एक दिन के बाद, तब स्वामी जी ने मेरी व्यवस्था दीवान जी के बंगले में कराई। जैसा हमने कहा था, दीवान जी का बंगला वह जो प्राग महल है उसके पीछे के साइड में, वहाँ से केवल पाँच मिनट आप पैदल जा सकते हैं, इतना नज़दीक है वो बंगला। पर वो दीवान जी का बंगला जिसके उस, उस दिन हमने फ़ोटो भी बताया था, जिसके बारे में हम लोग उसको मेमोरियल बनाने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं। तो दीवान मोतीलाल लालचंद के उनके यहाँ पर स्वामी जी ठहरे थे जब पहली बार आए थे तब। तो जहाँ जिस दीवान जी के यहाँ पहली बार वो खुद ठहरे थे, वहीं पर स्वामी अखंडानंद जी के महाराज के रहने की व्यवस्था की। इसका मतलब स्वामी जी खुद यदि रहते तो अखंडानंद जी ऐसा नहीं बोलते कि मेरे साथ उनकी व्यवस्था, उन्होंने अपने साथ मेरी व्यवस्था की। उन्होंने ये कहा कि मेरी व्यवस्था दीवान जी के यहाँ की। यदि हम ऐसा अनुमान करें कि हाटकेश्वर मंदिर के सामने जो स्टेट गेस्ट हाउस था वहाँ पर स्वामी जी रह रहे होंगे, उनका निवास होगा, तो वहाँ तो अखंडानंद जी को अपने पास बुला सकते थे। तो क्योंकि उन्होंने उनकी व्यवस्था अलग से की दीवान जी के यहाँ, तो हम ऐसा अनुमान करते हैं कि क्योंकि वो विशेष निमंत्रण पर आए थे महाराव जी के, खेंगार जी तीसरे के, तो उनके साथ ही वे उस प्रागमहल में रहे होंगे। अब उनको संकोच हुआ होगा कि प्रागमहल में मैं रह रहा हूँ, कैसे स्वामी अखंडानंद जी को भी बोलूँ, महाराव जी को, कि अखंडानंद जी का भी व्यवस्था यहाँ कीजिए। इसलिए उन्होंने दीवान जी को तो वो जानते थे, दीवान जी को बोल करके उनकी व्यवस्था करा दी, ऐसा मान। तो जी दीवान जी का बंगला है जो कि बाद में कोर्ट, पुरानी कोर्ट के हिसाब से जिसका उपयोग होता था, अभी तो वह बिल्डिंग बहुत ही खराब स्थिति में है और उसको तो गिरा देने वाले थे, पर हम लोगों ने रिप्रेजेंटेशन किया गवर्नमेंट को कि यह अत्यंत मूल्यवान मकान है, भवन है, क्योंकि यहाँ स्वामी विवेकानंद रहे थे, इसलिए अभी तक वो गिराया नहीं गया है। और ऐसा, ऐसी हम लोग ऐसा प्रयत्न कर रहे हैं कि उसको मेमोरियल बनाया जाए। इधर प्रागमहल में भी स्वामी जी खुद ने रहे थे, नहीं भी रहे होंगे तो कई बार उन्होंने यहाँ पर खेंगार जी तीसरे महाराव के साथ कई बार बातचीत की, यहाँ मुलाकात ली इस प्रागमहल की। इसलिए ये प्रागमहल भी हमारे लिए अत्यंत पवित्र स्थल है और अत्यंत श्रद्धा का वह स्थल है। तो अभी जो वर्तमान महाराव हैं प्रागमल जी तीसरे, इनके और महारानी, ये दोनों के साथ मैं कई बार मिला हूँ, उनके साथ पत्र व्यवहार भी हो रहा है लगभग 20 साल से। उनको अनुरोध किया है, पूरा का पूरा जो प्रागमहल है वो तो शायद स्मृति मंदिर नहीं बन सकता, परंतु उसमें का कुछ छोटा सा कोई अंश वहाँ पर यदि स्वामी विवेकानंद का चित्र प्रदर्शन लगाया जाए और उस प्रकार का एक प्लेक लगाया जाए कि यहाँ पर स्वामी विवेकानंद उन्होंने मुलाकात ली थी। इस प्रकार से लिख करके प्लेक लगाया जाए और कुछ उनका चित्र प्रदर्शन हो, इस प्रकार की कुछ भी उनकी स्मृति की बातें हों, इसके लिए हम लोग प्रयत्नशील हैं। तो जो भी हुआ, कुछ दिन तो दोनों रहे। अब खेंगार जी, महाराव जी ने तो उनको बुलाया ही था, विद्वानों के साथ चर्चा कराई, दरबारियों के साथ चर्चा कराई और धीरे धीरे करके ये महाराव स्वामी जी के अत्यंत अनुगत प्राण हो गए। जैसा स्वामी जी बोलते थे ऐसा करते थे। स्वामी जी के बहुत अनुरक्त हो गए, उनके एकदम अनुयायी हो गए। तब एक बार फिर स्वामी जी ने कहा, अरे गंगा, मैंने एक बात यहाँ सुनी है। पच्चीस वर्षों पूर्व यहाँ भुज यहाँ भुज में एक संन्यासी आया था, उसका नाम था आनंद आश्रम और ये बहुत बड़ा विद्वान था। तो वो भी इसी प्रकार जैसा मैं रह रहा हूँ वैसे महाराव के साथ रहता था। महाराव जी उनके ऊपर अनुरक्त हो गए, उनकी सब मान मानते थे, क्योंकि उसका बहुत विद्वान था तो उनकी सब जो सलाह को वो मानते थे। तो उन्होंने कई अच्छी अच्छी सलाहें दी थी जिसके कारण बड़ा बड़ा विकास हुआ राज्य का, ऐसा बोलते हैं। और फिर उसने सलाह दी कि आप एडमिनिस्ट्रेशन को ठीक से करिए। और एडमिनिस्ट्रेशन ठीक करने के लिए क्या कीजिए कि क्या होता था कि प्रजाजनों को नुकसान कम हो या प्रजाजन प्रजाजन सुखी रहे, उसका प्रयत्न करना पड़ेगा। तो होता था क्या, जो छोटी छोटी जागीर होती थी उनको वो दरबारियों को उसको कॉन्ट्रैक्ट पे देते थे और उसके बदले में कुछ उनको भरना पड़ता था। उसके वो जब कॉन्ट्रैक्ट रहते थे वो कॉन्ट्रैक्ट का फीस कुछ देना पड़ता था। अब ये जो जमींदार लोग हैं या जो दरबारी हैं जिनको ये कॉन्ट्रैक्ट मिला है, वे प्रजाजनों के पास से बहुत लूटते थे टैक्स के रूप में, दस गुना वहाँ से ले लेते थे उनके पास से। तो इन्होंने ये सिस्टम बंद करा करके एडमिनिस्ट्रेशन की सेंट्रलाइज सिस्टम कहा करने को। तो नेचुरली स्वाभाविक है कि ये जो लोग थे उनको तो लगा उनके लिए तो ये कांटा बन गए, अरे ये कहाँ से साधु आ गया, हमारे पेट पे लात मार रहा है। तब इन लोगों ने क्या किया, उसको जहर डाल करके मार डाला, खाने में जहर मिला दिया, मार डाला। तब स्वामी जी ने कहा, देख गंगा, हमारी भी ऐसी अवस्था होगी, क्योंकि राजा तो हमारे प्रेम में पड़ चुका है, सब हमने इस प्रकार से दरबारियों के लिए हम लोग बाद में ईर्ष्या के पात्र हो जाएंगे, इससे अच्छा बेहतर है ऐसा कुछ हो, इससे पहले यहाँ से चलो। तो वहाँ से फिर वापस चले गए स्वामी विवेकानंद अखंडानंद जी को लेकर के। वहाँ पर मांडवी में फिर से रहे पंद्रह दिन, ऐसा बोलते हैं अखंडानंद जी अपनी पुस्तक में, स्मृति कथा में। और पंद्रह दिन रहने के बाद फिर स्वामी जी ने बोला कि मैं अलग जाऊंगा, तुम अलग जाओगे। तो स्वामी जी वहाँ से चले गए पोरबंदर।
और तीन चार दिन बाद स्वामी अखंडानंद जी भी पोरबंदर पहुँचे। तो फिर वो लिखते हैं कि स्वामी जी पोरबंदर में शंकर पांडुरंग पंडित के यहाँ वो भोजेश्वर बंगलों में वो निवास कर रहे थे, वहीं मेरा भी निवास हुआ। दोनों साथ में भोजेश्वर बंगलों में शंकर पांडुरंग पंडित के अतिथि के रूप में कुछ दिन रहे। उसके बाद में स्वामी जी चले गए जूनागढ़ और फिर जूनागढ़ से और आगे की यात्रा की उन्होंने, जिसके बारे में बाद में चर्चा करेंगे। और अखंडानंद जी महाराज वहाँ पर से पोरबंदर से काठियावाड़, मतलब ये Rajkot के साइड में आए, Rajkot, जेतपुर, गोंडल, ये सब यहाँ Rajkot के आसपास की बातें। यहाँ से होते हुए जामनगर गए। फिर जामनगर में वो लगभग एक साल रहे और क्या किया, कैसे झंडू भट्ट जी के यहाँ रहे थे, ये सब बातें हम लोगों ने स्वामी अखंडानंद जी महाराज की जब बातें की तब हमने उसकी चर्चा हमने की थी। इधर स्वामी विवेकानंद जी बाद में पोरबंदर और भी कुछ दिन रह करके, इसलिए अब इस प्रकार हम देखते हैं स्वामी जी पोरबंदर में एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार मिनिमम कम से कम रहे हैं, अलग-अलग समय में अलग-अलग जगह पर। तो ये इस प्रकार से स्वामी जी की बात की जो बात है हम लोग बाद में देखते हैं। अब ये प्रश्न होता है कि यह जो मांडवी में जिस मकान में स्वामी जी रहे थे वो कौन सा मकान था, इसकी खोजबीन अभी जारी है, अभी हम लोग कोई कंक्लूजन पे नहीं आए। पर एक अभी तक जो अंदाज अभी ऐसा हो रहा है कि एक मकान है लाइजा वाला नाम के हैं, अभी उसमें तो अखंडानंद जी महाराज ने उसका नाम नहीं दिया है किन के मकान में स्वामी जी रहते थे, इतना ही दिया है कि एक भाटिया सेठ के घर में स्वामी जी रहते थे। भाटिया तो एक कम्युनिटी है, भाटिया, भाटिया कोई ऐसा सरनेम नहीं है, भाटिया सरनेम हो सकता है परंतु वो पंजाब में रहता, पर यहाँ पर जो है कच्छ में भाटिया उसको बोलते हैं जो व्यापारी कम्युनिटी के हैं, तो भाटिया में कोई भी हो सकता है। तो इस प्रकार से अंदाज ऐसा होता है कि उस समय के ज़माने का, ज़माने में कौन रहे होंगे। तो एक मकान मिला है जो अभी भी भूकंप के होने के बावजूद, हालांकि मांडवी में भूकंप की बहुत बड़ी ज़्यादा असर नहीं हुई थी 2001 में जो भूकंप आया था, जैसा कि Bhuj में उस तरह हुआ था, उस तरफ हुआ था, सौभाग्य से मांडवी में उतनी असर नहीं भी हुई थी। तो ये जो मकान बहुत पुराना, ऐसा कहते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी यहाँ पर रहे थे। तो उसका प्रमाण तो हमारे पास कुछ है नहीं, एक ही प्रमाण है कि हमारे अत्यंत स्नेही हैं ये कांतिसेन श्रॉफ, जिसको कांति काका के नाम से भी लोग जानते हैं। इनकी अभी उम्र है अंठानवे वर्ष, 98 इयर्स। और ये श्रॉफ परिवार के साथ रामकृष्ण मिशन का जो संबंध है 70 साल पुराना है, मिनिमम 70 इयर्स। ये कांतिसेन के एक छोटे भाई एक बड़े भाई, ये रामकृष्ण मिशन में ब्रह्मचारी के हिसाब से थे, बड़ी और कम उम्र में ही उनका देहांत हो गया दुर्भाग्य से। तो तब से ये श्रॉफ फाउंडेशन, श्रॉफ परिवार के साथ हमारा संबंध है और कांतिशन श्रॉफ हमारी बड़ौदा में जो मैनेजिंग कमेटी के प्रेसिडेंट भी थे और ये उनके जो अंक ये वहाँ पर जो बम्बई में जो हमारा रामकृष्ण मिशन है, वहाँ पर मैनेजिंग कमेटी में थे, दूसरे भी उनके साथ जो थे उसके बाद वाले, उनके भतीजे, ये सब भी और अभी भी यहाँ पर रामकृष्ण मिशन मैनेजिंग कमेटी के प्रेसिडेंट तो ये अतुल भाई श्रॉफ हैं, जो कि उनके भतीजे हैं। कांतिशन श्रॉफ के भाई है गोविंद जी भाई श्रॉफ, उनके सुपुत्र। ये सभी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, पर कैसे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जो वैल्यूज़ में मानते हैं, वैल्यू बेस्ड मैनेजमेंट में मानते हैं, ट्रस्टीशिप मैनेजमेंट में मानते हैं। अधिकांश जो भी प्रॉफिट आता है वो चैरिटी में डालते हैं, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन में डालते हैं। बहुत बड़ी चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन मांडवी में कांति काका ने खोली है, विवेकानंद रिसर्च इंस्टीट्यूट मांडवी में खोली है। तो उनका ये कहना था, तो ये ये कांतिशन श्रॉफ का ये कहना था कि हमने बाप दादाओं के पास से ऐसा सुना है कि यह जो लाइजा वाला का मकान है, इस मकान में स्वामी विवेकानंद रहते थे। ये एक बात हुई। दूसरा, जब हम मकान को देखने के लिए गए, मकान को भीतर से भी देखा, ये बहुत ही भव्य वो मकान है, भले अभी पुराना हो गया परंतु अत्यंत भव्य है। और ऐसा कहते कि वो जो लाइजा वाले थे वो सबसे अधिक धनवान व्यक्ति थे। तो जब महाराव खेंगार जी के अतिथि के रूप में आए तो महाराज महाराव खेंगार जी ने अवश्य उनकी व्यवस्था ऐसे अत्यंत धनाढ़ व्यक्ति के यहाँ ही की होगी, रहने की व्यवस्था, क्योंकि पैलेस तो बना, जो पैलेस 1919 के बाद ही बना है, उसके पहले कोई पैलेस नहीं था। शिकार खेलने जाते थे महाराव जब, तो वहाँ पर कैंप बना देते थे। तो इसलिए कोई पैलेस नहीं था कि जहाँ पर वो स्वामी विवेकानंद को ठहराते। तो हो सकता है कि उन्होंने इनको बोल करके, तो अभी ये जो लाइजा वाला है वो कौन से लाइजा वाले थे हमको पता नहीं है, पर वहाँ पर हमको दो फोटोग्राफ मिले भीतर में। दो फोटोग्राफ में एक फोटोग्राफ में लिखा हुआ है आनंद जी विश्राम लाइजा वाला और दूसरे में लिखा है दामोदर आनंद जी लाइजा वाला। तो इसका मतलब होता है दामोदर आनंद जी के पिताजी थे आनंद जी। उस समय के ज़माने में लोग सरनेम नहीं लिखते थे, केवल अपने पिताजी का नाम लिखते थे। आपने देखा होगा मणिभाई जशभाई, तो उसका सरनेम नहीं लिखते मणिभाई जशभाई, उनके पिताजी का नाम ही केवल लिखते हैं। वो दीवान जी थे जो बड़ौदा के। इस प्रकार से मोतीचंद लालचंद वो इतना ही लिखते थे, सरनेम नहीं लिखते थे उस समय के ज़माने में। तो ये भुज के दीवान थे। तो इसी प्रकार से ये दामोदर आनंद जी या तो ये होंगे या इनके पिताजी थे आनंद जी विश्राम, दो में से एक होंगे। जब स्वामी जी अठारह सौ बयानबे लगभग मार्च महीने में गर्मी शुरू हो गई थी, ये हम समझ सकते हैं क्योंकि स्वामी अखंडानंद जी बोलते थे कि हमको जमींदार ने कहा कि दोपहर के समय थोड़ा गर्म होगा, आप रात को ये करिए। तो मार्च में ये होने से ही अप्रैल 26 अप्रैल को तो स्वामी जी बड़ौदा चले जाए, 26 अप्रैल को स्वामी जी बड़ौदा से बम्बई चले गए। उसके पहले बड़ौदा में कुछ दिन रहे, उसके पहले नडियाद कुछ दिन रहे, उसके पहले पालीताना रहे, उसके पहले पोरबंदर कुछ दिन रहे। तो मिनिमम एक महीना निकाल दीजिए, तो कम से कम वो मार्च के महीने में ही कभी स्वामी अखंडानंद जी और स्वामी विवेकानंद जी यहाँ मांडवी में रहे होंगे, ऐसा हम अनुमान कर सकते हैं। तो उस समय अठारह सौ बयानवे मार्च महीने में कौन थे उनके, जिनका आतिथ्य सत्कार उन्होंने किए, स्वामी जी ने वो आतिथ्य सत्कार स्वीकार किया, किन्होंने उनको आतिथ्य सत्कार किया कि उसमें से या तो आनंद जी विश्राम हो सकते हैं या दामोदर आनंद जी हो सकते हैं। तो जो भी होगा उस मकान के लिए बारे में भी अभी और भी खोजबीन कर रहे हैं। बहुत ही सुंदर मकान है, वहाँ पर भी स्वामी विवेकानंद की स्मृति हो, इस प्रकार की चेष्टा बाद में होगी। पर पहले हमको ये आ, पूरी आ, उसके बारे में कंफर्मेशन होना चाहिए कि हाँ इसी मकान में स्वामी जी रहे थे। वैसे और भी अनुमान हम कर सकते हैं कि उस समय के ज़माने का ये मकान है, अभी भी बाकी सब मकान तो गिर गए हैं, अभी भी ये अक्षुण्ण ये है, तो है तो बहुत पुराना मकान, ये तो सब लोग वहाँ के जितने शहर वाले बोलते हैं। और this is the best possible, उस समय का सर्वश्रेष्ठ मकान है अठारह सौ नब्बे के समय का। इसलिए विभिन्न दृष्टियों से देखने पर लगता तो यही है इसी मकान में रहे होंगे। और भी इस पर हम लोग खोजबीन जारी है, बाद में देखते हैं। उसी प्रकार से Bhuj में जिस मकान में दीवान जी क्या रहे उसकी भी खोजबीन जारी है। और इस प्रकार स्वामी विवेकानंद जहाँ जहाँ गए उनके पद चिन्ह पड़े, जहाँ जहाँ जहाँ, ये स्वामी विवेकानंद की महिमा आज तो हम लोग जानते नहीं हैं, बाद में धीरे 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 हमको पता पड़ेगा कि किस प्रकार से ये स्वामी विवेकानंद जी ने क्या किया था, किस समय कितना चिं-, कितना गहरा चिंतन किया था। स्वामी अखंडानंद जी महाराज एक बात और बोलते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी को देख करके उनको एक दूसरी बात याद आ गई। स्वामी विवेकानंद जी को बात याद आ गई उनको रामकृष्ण देव की, श्री रामकृष्ण देव की एक घटना याद आ गई स्वामी अखंडानंद जी को। जब स्वामी विवेकानंद के साथ चर्चा उन्होंने की, देखा इनका चर्चा का मुद्दा बदल गया। पहले संस्कृति, भारतीय संस्कृति, अध्यात्म, ये सब बातें ज़्यादा होती थी। अब मानो स्वामी जी का मन पूरा वैश्विक हो गया है और मनुष्य में रहे ईश्वर की सेवा करने की उनकी एक तड़प लग गई है। कैसे शिक्षा दी जाए, कैसे आम जनता में सुधार हो, कैसे आम जनता को सुखी किया जाए, ये सब चर्चाएँ कर रहे हैं स्वामी अखंडानंद जी के साथ और मानो मन उनका वैश्विक एक हो गया। तब उनको लगा, स्वामी अखंडानंद जी अपनी स्मृति कथा में लिखते हैं कि श्री रामकृष्ण देव ने घटना इस प्रकार की, श्री रामकृष्ण देव दक्षिणेश्वर में अपने कमरे में बैठे थे और भक्तों के साथ बातचीत कर रहे थे। उन भक्तों में एक थे नरेंद्रनाथ दत्त, जो कि बाद में चलकर स्वामी विवेकानंद बने, और वैष्णव धर्म के बारे में बातें चल रही थी, जहाँ पर स्वामी श्री रामकृष्ण देव ने कहा, देखो वैष्णव धर्म में तीन बातें मुख्य होती है। तो क्या-क्या मुख्य होती है? एक तो होता है नामे रुचि, बंगला में बोल रहे थे नामे रुचि, नाम में रुचि होनी चाहिए, माने भगवान का नाम लेना चाहिए। दूसरा है वैष्णव सेवा, वैष्णव की सेवा करनी चाहिए। और तीसरा है जीवे दया, जीव पर दया करनी चाहिए। और जब उन्होंने कहा जीवे दया ऐसा बोला, तो उनका मन समाधि अवस्था में चला गया। वो भावावस्था से नीचे उतरने के बाद कहा, क्या कहा? जीव पर दया, जीवे दया, जीव पर दया, जीव पर दया करने वाला तू कौन है रे? तू एक शुद्ध कीटाणु जो पृथ्वी पर रेंगता हुआ कीटाणु, तू जीव पर दया करेगा? जीव पर दया नहीं, जीव की शिव ज्ञान से पूजा, जीव की शिव ज्ञान से सेवा। तो शिव ज्ञान से जीव सेवा का यह मंत्र उस समय उपदेश श्री रामकृष्ण देव ने कहा। उसके बाद जब नरेंद्रनाथ बाहर निकल गए, उन्होंने कहा, आज गुरुदेव के मुख से कितना महान उपदेश सुना है, जिसमें ज्ञान और भक्ति का और कर्म का सुंदर समन्वय है, जहां प्राचीन शास्त्रों का और वर्तमान जो समाज उसके बीच का भी बहुत बड़ा सामंजस्य है, जिसमें समस्त विश्व के कल्याण की भावना निहित है, समस्त विश्व के कल्याण की चाबी निहित है। यदि भगवान ने मुझे अवसर दिया तो मैं इस उपदेश का, शिव ज्ञान से जीव सेवा के उपदेश का प्रचार प्रसार करूंगा सारे विश्व में। ये बात उन्होंने अपने जो गुरु भाइयों को कही। ये लोग तो सभी उस समय कॉलेज के छात्र थे। स्वामी अखंडानंद जी कहते हैं कि मुझे ऐसा लगा कि वह समय अभी आ गया है। जब उन्होंने स्वामी अखंडानंद जी को, अखंडानंद जी ने विवेकानंद जी को देखा, तब उनको लगा कि नरेंद्र नाथ ने दक्षिणेश्वर में एक दिन श्री गुरुदेव की महावाणी जीव के प्रति दया नहीं, शिव शिव भाव से जीव सेवा सुनकर कहा था, भगवान यदि कभी अवसर देंगे तो आज जो सुना है उसे पंडित मूर्ख, धनी, दरिद्र, ब्राह्मण, चांडाल सबको सुनाऊँगा। इस मांडवी में स्वामी जी का दर्शन कर अखंडानंद ने अनुभव किया कि वह शुभ दिन आज आ गया है। स्वामी जी में एक अदृष्टपूर्व अलौकिक महाशक्ति का प्रकाश देखकर अखंडानंद के मन प्राण आनंद से भर उठे। वो स्वयं लिखते हैं कि मैं आनंद से भर उठा। तो इस प्रकार से बोलते हैं कि Mandavi, Bhuj और पोरबंदर में पोरबंदर में उन दिनों वे स्वामी जी के साथ देश की वर्तमान दुरवस्था और भावी उन्नति के संबंध में चर्चा किया करते थे। नवयुग का धर्म सेवाव्रत में जो विधि निर्दिष्ट भूमिका अखंडानंद को ग्रहण करनी पड़ेगी, लगता है कि उसका आभास उन्होंने यही पाया था, ऐसा लेखक कहते हैं। तो इसलिए यह जो सेवाव्रत की धारणा, सेवाव्रत की बातें, शिव ज्ञान से जीव सेवा की बातें, इस समय स्वामी जी का मन मानो उसी प्रकार के विचारों से भर गया है। तो स्वामी अखंडानंद जी का मन नाच उठा कि देखो, उस समय जो स्वामी जी ने कहा था कि मैं इस प्रकार से करूँगा, वो दिन आज आ गया है और अभी स्वामी जी का मन इस प्रकार से सेवा व्रत से भरपूर हो गया है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी की पूर्ण विचारधारा में एक अद्भुत क्रांति आती है जब वे गुजरात में लंबा निवास करते हैं। तो न केवल वे शास्त्रों का गहन अध्ययन करते हैं पोरबंदर में, पर साथ साथ में वे तत्कालीन समाज के जो दुरीतियाँ हैं, कुरीतियाँ हैं, तत्कालीन समाज की समस्या हैं, उनका भी अध्ययन करते हैं और उनका मन इस प्रकार से शिव ज्ञान से जीव सेवा के आदर्श से भर जाता है। तो यह स्वामी विवेकानंद जी का जो गुजरात का जो परिभ्रमण, वो उनके जीवन में एक बहुत बड़ा चैप्टर है। तो उसकी बाकी की चर्चा बाद में करेंगे, आज समाप्त करें। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।